नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। jyoti maurya, SDM jyoti maurya क्या अब यहां पर कोई बड़ा सबूत पेश करती हुई नजर आएंगी? लगातार आलोक मौर्य की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। कोर्ट पहुंचकर यहां पर jyoti maurya की तरफ से सबूत पेश करने की बातें यहां पर कही जा रही हैं और कहा जा रहा है कि आलोक मौर्य की मुश्किलें अब बढ़ती हुई नजर आएंगी और उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बहरहाल इस मुद्दे पर तमाम जो यहाँ पर अटकलें लगाई जा रही हैं वो यही है कि क्या वाकई jyoti maurya जो सबूत यहाँ पर दिखा रही हैं उनमें सच्चाई है और क्या sdm jyoti maurya के जो पर जो यहाँ पर आरोप लगाए जा रहे थे आलोक मौर्य की तरफ से वो क्या वाकई सच है? दोनों ही तरफ अभी जो है वो मामला डगमगाता हुआ नजर आ रहा है। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है, लेकिन अब कहीं ना कहीं पासा जो है वो पलटता हुआ कुछ कुछ हद तक नजर आ रहा है, क्योंकि आलोक मौर्य के खिलाफ jyoti maurya ने ऐसे कई सबूत जो है वो जुटा लिए हैं और कहा जा रहा है कि आलोक मौर्य की किसी भी समय गिरफ्तारी हो सकती है। इस तमाम मुद्दे पर जिस तरीके से सियासत गरमाती हुई नजर आ रही है, अब कहा जा रहा है कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर मणिपुर के मुद्दे पर घिरते हुए नजर आ रहे हैं, देश में 2024 का लोकसभा चुनाव काफी नजदीक है, लगातार इस पूरे मुद्दे पर सियासत गरमाती हुई नजर आ रही है। जनता जो है वो लगातार ये सवाल कर रही है कि आखिरकार इतने क-, कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर जो है, अ, भारतीय जनता पार्टी पर सवालिया निशान खड़े किए जा रहे हैं, तो क्या यहाँ पर sdm jyoti maurya का केस जो है वो सुलझा लेना नहीं चाहिए किससे? क्योंकि इसके अलावा भी कई ऐसे बड़े मुद्दे हैं जिस पर ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है। देश में मणिपुर को लेकर के लगातार मुद्दा जो है वो गर्माता हुआ नजर आ रहा है। मणिपुर की जो पीड़ित महिलाएं हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुकी हैं और सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने याचिका दाखिल की है। सीजेआई की तरफ से केंद्र सरकार को फटकार भी लगाई गई है, लेकिन यहाँ पर लोगों की जो दिलचस्पी है वो सीमा हैदर को लेकर के है, sdm jyoti maurya को लेकर के है और तमाम ऐसी चीज़ें यहाँ पर ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर लोगों में उन खबरों को देखने की दिलचस्पी यहाँ पर नज़र आती है। बहरहाल क्या वाकई मणिपुर के मुद्दे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना इस्तीफा दे देना चाहिए? लगातार ये मुद्दा गरमाता हुआ नजर आ रहा है। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।